तो भाई आईएसएल का शुरुआत हो चुका है। आईएसएल अब मैच ही शुरू हो चुके हैं और पहला match North East United versus Jamshedpur FC के बीच में मुकाबला, और ये मुकाबला भाई बहुत सॉलिड मुकाबला रहा दोनों टीमों में, जहां पे फर्स्ट हाफ में Jamshedpur FC ने भाई गोल किया। 33 मिनट में इमरान खान ने यहाँ पे गोल किया और मैच में अपनी बढ़त बना ली थी। काफी अच्छा Jamshedpur FC खेल रहा है, आपने सुपर कप से भी देखा रहेगा परफॉर्मेंस काफी जम, जमाली के बाद में आने के बाद में परफॉर्मेंस काफी इंप्रूव हुआ है यहाँ पे जामिल के आने के बाद में। और उसके बाद में भाई आज जो परफॉर्मेंस दिया, अगर आप देखें उनके स्कोर कार्ड को भाई 16 नंबर्स ऑफ अटेम्प्ट यहाँ पे शॉट लिए हैं उन्होंने और शॉट ऑन टारगेट 4 है, पोजेशन भी 54% है। अगेंस्ट यहाँ पे आपके मैं कहूंगा कि North East United 10 number of shot he attempt ले पाया और 3 नंबर उनके शॉट ऑन टारगेट थे। पासिंग एक्यूरेसी दोनों टीमों की सेवेंटी, सेवेंटी परसेंट से ऊपर थी। लेकिन यहाँ पे भाई मैच जो है वो ड्रॉ हुआ है और इस ड्रॉ के चलते भाई हुआ ये है कि टेबल में North East United की स्टैंडिंग जो है वो सिक्स्थ पोजीशन पे आ गई है 13 पॉइंट के साथ में, और Jamshedpur FC जो है अभी भी 13 मैचेस में भाई 10 पॉइंट के साथ में टेबल पे टेंथ पोजीशन पे है। अभी आज का मैच लग रहा था कि Jamshedpur FC जीत जाएगा, लेकिन यहाँ पे भाई बैमर, बैमर ने यहाँ पे 66 मिनट में गोल करके North East United के आ, को इक्वलाइजर दिलवाया। और देखिए भाई इमरान खान ने 33 मिनट में गोल किया, बैमर ने 66 मिनट में गोल किया और इन दो गोल्स के चलते भाई यहाँ पे मैच जो है ड्रॉ हुआ है। अच्छी शुरुआत हुई है आईएसएल के इस सत्र की और उम्मीद है भाई आईएसएल और भी बेटर होता जाएगा भाई और भी मैचेस जो हैं वो टफ होते जाएंगे। तो भाई आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।